हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel easy cooking with Neelu पे। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ज़्यादा टेस्टी सा नाश्ता जो बनाना बहुत ज़्यादा आसान होने वाला है। आज मैं आप सबको बताऊंगी मुरमुरे के कटलेट। तो इसके लिए हमने ले लिए हैं यहाँ पे मुरमुरे एक कप के करीब, और हमने यहाँ पे लिया है पालक। इसे हमने अच्छे तरीके से साफ़ करके धुल लिया है। और हमने यहाँ पे लिया है दो आलू जिसे हमने छील लिया है, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। तो अब हम लोग मुरमुरे को भिगाएंगे। तो इसमें हम लोग डाल देते हैं पानी और इसे हम लोग पाँच मिनट के लिए सोक कर देंगे ताकि जो मुरमुरा है वो फूल जाए। और हमने यहाँ पे ले लिया एक थाली, इसमें हम लोग सारे पालक को बारीक तरीके से काट लेते हैं। ये देखिए, तो हमने यहाँ पे सारी पालक काट ली है, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। अब हम लोग आलू को भी यहाँ पे कद्दूकस कर लेते हैं। तो हमने आलू के नीचे यहाँ पे एक पानी वाला बोल रख दिया है ताकि आलू सीधे पानी में जाए और इसका स्टार्च निकल जाए और ये लाल ना पड़े। तो इसे हम लोग धुल लेते हैं। और यहाँ पे पाँच मिनट हो गए, जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि मुरमुरा यहाँ पे अच्छे तरीके से सोख हो गया है और थोड़ा फूल गया है। तो इसे अब हम लोग निकाल लेते हैं। आपको इसे ऐसे निकालना है कि इसका सारा पानी निकल जाए, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सारी लाई को निकाल लिया है और हमने इसे हाथों की मदद से मसल लिया है। तो अब हम लोग इस सारे मुरमुरे में डाल देते हैं ये आलू, और अब हम लोग इसमें ऐड कर देंगे पालक। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने सारा पालक इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे दो छोटी बारीक कटी हुई प्याज, ये देखिए। और फिर इसमें डालेंगे हम लोग एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते, एक से दो नींबू का रस, और अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच सफ़ेद तिल। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। और अब इसमें हम लोग डालेंगे एक चम्मच जीरा, स्वाद अनुसार नमक, अब इन सबको हम लोग अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। इसमें पानी की ज़रूरत नहीं है, तो हम लोग इसमें पानी का एकदम भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। और अब हम लोग इसमें डाल देते हैं एक कटोरी बेसन, या फिर जितना ज़रूरत है आप उतना बेसन इसमें ऐड कीजिए। और पानी आपको इसमें एकदम भी इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि पालक और आलू में पानी रहता ही है। तो बैटर यहाँ पे बन चुका है। हमने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है। ये नॉनस्टिक पैन है। पैन को पहले गर्म होने देंगे। तो पैन गर्म हो गया, इसमें हमने डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल को गर्म होने देंगे और जब तेल गर्म हो जाए तब हम लोग इसमें मुरमुरे के कटलेट फ्राई करेंगे। तो हमने हाथों में लगा लिया है तेल और अब हम लोग इस बैटर से बनाएंगे कटलेट के शेप के पकौड़े। आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं। हम लोग इसे ऐसे सर्कल शेप दे रहे हैं। तो यहाँ पे हमने इसके कटलेट बना लिए हैं। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो आपको इसे डालते मान तुरंत कलछुल की मदद से नहीं पलटना है। एक से दो मिनट बाद आप इसे पलटिए और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रहेगा। अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो जो कटलेट है वो क्रिस्पी नहीं होंगे और बाहर से जल जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसीलिए आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे पकने दीजिए ताकि ये क्रिस्पी भी हों और कच्चे भी ना रहें। तो अब हम लोग इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो आपको इसे इसी तरह अलट पलट के दोनों साइड से फ्राई कर लेना है अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे हमारे कटलेट गोल्डन ब्राउन हो गए, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। तो अब हम लोग इसे एक प्लेट में टिश्यू पेपर के साथ निकाल लेंगे, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। और अब चलिए हम लोग इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो यहाँ पे हमारे बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम क्रिस्पी जो बहुत ज़्यादा जल्दी बने हैं ये मुरमुरे और पालक के कटलेट बन के तैयार हैं। इसे हमने हरी चटनी और चाय के साथ सर्व किया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा, ये शाम के नाश्ते के साथ एकदम परफेक्ट है। तो अगर आपको हमारी आज की बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए और हमारे channel easy cooking with Neelu को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम लोग आपके लिए ऐसी बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपीज़ लाते रहते हैं जो बनाना एकदम सिंपल होता है। और आप हमारी वीडियोस को पूरा देखा करिए, क्योंकि इसमें आपको पता चलता है कि आप खाने को कैसे नए नए आइटम्स बना सकते हैं। और आप हमारी वीडियो को शेयर भी ज़रूर किया कीजिए। तो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए thank you, bye bye.